हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस आज इसमें हम बात करेंगे मैथ के बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर। तो आज का चैप्टर है परसेंटेज, प्रतिशत। तो इसमें देखिए बीस दो दो हज़ार चौबीस के प्रीवियस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। चारों शिफ्ट के क्वेश्चन इसमें हम सॉल्व करेंगे, एकदम ट्रिक से ही क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ताकि आप सभी को कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करने में मदद मिल सके। मुझे आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइस तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं परसेंटेज। और इससे पहले मैंने आपको टाइम एंड वर्क का चैप्टर इसमें कवर करा चुकी हूँ, तो ज़रूर से आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। उसमें हम टाइप वाइज और इसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हुए चल रहे हैं। ओके, तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक विद्यार्थी ने एक परीक्षा में पचहत्तर परसेंट अंक प्राप्त किए और उसे साठ परसेंट अंक प्राप्त करने वाले दूसरे विद्यार्थी के अंक से तीस अंक अधिक प्राप्त हुए। परीक्षा के अधिकतम अंक कितने हैं? और ये क्वेश्चन देखिए शिफ्ट वन में पूछा गया क्वेश्चन है के शिफ्ट वन में। अब क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, ट्रिक से ही हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक विद्यार्थी ने एक परीक्षा में पचहत्तर अंक प्राप्त किए, ओके, तो फर्स्ट विद्यार्थी जो है उसने कितना पचहत्तर परसेंट अंक इसमें प्राप्त किए, ओके, और दूसरा विद्यार्थी जो है उसने कितना साठ परसेंट अंक प्राप्त करने वाले दूसरे विद्यार्थी के अंक से तीस अंक अधिक प्राप्त हुए, ओके। तो देखिए यहाँ पे ये हम सेकंड में साठ परसेंट रखेंगे। अब इसमें हम देखेंगे कि यहाँ पे पचहत्तर परसेंट फर्स्ट वाला विद्यार्थी है और साठ परसेंट सेकंड वाला विद्यार्थी है। तो इसमें हम देखेंगे कि कितने की इसमें कमी है, ओके। तो कितने की कमी है यहाँ पे देखिए, इसमें कितने की कमी है साठ में, और यहाँ देखिए पचहत्तर दिया है, तो कितने की कमी होगी, तो पंद्रह परसेंट की इसमें क्या होगी, कमी होगी, ओके। सेकंड विद्यार्थी को यहाँ पे पंद्रह परसेंट की कमी है। और फिर इसमें हम देखेंगे कि यहाँ पे देखिए तीस परसेंट सॉरी तीस अंक इसमें अधिक प्राप्त हुए हैं। और परीक्षा के अधिकतम अंक कितने हैं, मतलब कि टोटल इसमें अधिकतम अंक कितने हैं। तो देखिए यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं आगे। तो यहाँ पंद्रह परसेंट का यहाँ हम निकालेंगे इसमें, तो तीस दिया है, पंद्रह परसेंट का तीस अंक दिया है तो एक परसेंट का कितना अंक होगा? के तो देखिए दो के फिर इसमें हम हंड्रेड परसेंट का निकालेंगे यहाँ पे तो हंड्रेड परसेंट का क्या होगा? तो यहाँ पे हम हंड्रेड इंटू दो रखेंगे और इन दोनों का हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ हमको कितना मिल जाएगा? दो सौ के। तो दो सौ अंक इसमें क्या होंगे? इसमें अधिकतम होंगे, परीक्षा के अधिकतम अंक कितने हो जाएंगे? दो सौ के। ऑप्शन में हमको दिया है बी ऑप्शन में, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। देखिए हमने कितने ही आसान ट्रिक से क्वेश्चन को सॉल्व किए। तो यहाँ पे देखिए परसेंट इसमें, यहाँ पे देखिए फर्स्ट विद्यार्थी जो है उसका पचहत्तर परसेंट अंक है और सेकंड विद्यार्थी जो है उसका साठ परसेंट अंक है। ओके, अब इसमें दोनों में कमी कितने की पड़ रही है? तो देखिए पंद्रह परसेंट की कमी इसमें पड़ रही है। और फिर यहाँ पे पंद्रह परसेंट का हमको तीस अंक दिए हैं तो एक परसेंट का कितना होगा? दो होगा। और फिर सौ परसेंट का हम निकालेंगे तो सौ इंटू दो करेंगे तो दो सौ अंक होंगे पूरे परीक्षा में अधिकतम अंक के दो सौ। इतना सभी को क्लियर हुआ? उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक यहाँ पे यदि एक आयत की लंबाई में चौदह पॉइंट दो आठ परसेंट प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो क्षेत्रफल को अपरिवर्तित कर रखने के लिए इसकी चौड़ाई कितने प्रतिशत घटाई जानी चाहिए। अब देखिए ये क्वेश्चन भी शिफ्ट वन में ही पूछा गया है, तो हम इसको सॉल्व करते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे हमको इसमें इसकी आयत की लंबाई में कितना चौदह पॉइंट दो आठ परसेंट इसमें दिया गया है। तो यहाँ देखिए चौदह पॉइंट अट्ठाईस दिया है, तो चौदह पॉइंट अट्ठाईस का इसमें परसेंट कितना यहाँ पे कितना होता है, तो एक बटा सात होता है। ओके, कितना होता है? एक बटा सात। अब इसमें हम देखिए आगे यहाँ पे सात दिया है, तो सात में यहाँ पे हम देखिए एक ऐड करेंगे, तो सात में हम एक ऐड करेंगे यहाँ पे, तो हम आठ पर जाएंगे। ओके, कहाँ पर जाएंगे? आठ पर। और फिर इसमें हमको देखिए फिर से वापस में आठ से वापस सात में आना है, तो हम यहाँ पे सात रखेंगे, माइनस का यहाँ पे एक। ओके, क्या करेंगे? माइनस का एक।
अब इसमें देखिए हमको इसमें क्या करना है, इसमें अपरिवृत्त रखने के लिए इसकी चौड़ाई कितने प्रतिशत घटाई जानी चाहिए, तो यहाँ पे हम घटाई जानी चाहिए। तो हम इसमें एक बटा आठ और परसेंट हम क्या रखेंगे सौ। ओके, तो परसेंट हमने इसमें सौ रखे। अब इसमें देखिए आठ से हम सौ को काटेंगे तो ये कितने बार में कट जाएगा, तो देखिए यहाँ हम काटेंगे आठ एक कम आठ और फिर इसमें कितना बचा दो, फिर आठ दूनी सोलह, फिर इसमें चार बचा, जीरो पॉइंट लगाएंगे हम यहाँ पे तो आठ पंचे चालीस। ओके, तो देखिए बारह पॉइंट पाँच यहाँ हमको मिल रहा है आठ को सौ से काटने पर, और फिर इसमें एक का मल्टीप्लाई इसमें हम कर देंगे तो यहाँ हमारा आंसर इसमें क्या बनेगा बारह पॉइंट पाँच परसेंट। ओके, तो बारह पॉइंट पाँच परसेंट इसका क्या हो जाएगा आंसर। ऑप्शन में हमको दिया गया है यहाँ पे सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बनेगा। तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, इसमें हमने ट्रिक से ही क्वेश्चन को सॉल्व किए। तो चौदह पॉइंट अट्ठाईस परसेंट का क्या होता है एक बटा सात। ओके, तो यहाँ पे देखिए सात पर हम एक प्लस करेंगे तो आठ पर जाएंगे और वापस से हमको आठ से सात में आना है तो माइनस का एक हमको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने एक बटा आठ इंटू हंड्रेड यहाँ पे रखे और आठ से हम सौ को काटेंगे तो बारह पॉइंट पाँच इसका क्या बनेगा आंसर। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक परीक्षा में उपस्थित होने वाले विद्यार्थियों की कुल संख्या में से तिरानवे परसेंट विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए और बयानवे सौ पचहत्तर विद्यार्थी अनुत्तीर्ण रहे। तो परीक्षा में उपस्थित होने वाले विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है? तो इसमें देखिए ये क्वेश्चन भी शिफ्ट वन में पूछा गया है, तो हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए पास और फेल के, तो पास और फेल होने वाले विद्यार्थियों की इसमें संख्या कितनी होगी? तो देखिए यहाँ पे हमको विद्यार्थियों की कुल संख्या में से तिरानवे परसेंट विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं, तो उत्तीर्ण हुए हैं तो पास हुए हैं तिरानवे परसेंट विद्यार्थी के, और यहाँ पे फेल हुए वाले विद्यार्थी यहाँ पे हमको देखना है तो देखिए कितना सात परसेंट, तो सात परसेंट विद्यार्थी अनुत्तीर्ण रहे के इसमें। और फिर इसमें हमको देखना है कि यहाँ पे आ, क्या करना है, तो इसमें हमको दिया है बयानवे सौ पचहत्तर विद्यार्थी अनुत्तीर्ण रहे। तो हम यहाँ पे देखिए सात परसेंट का हम इसमें बयानवे सौ पचहत्तर इसमें विद्यार्थी क्या रहे, अनुत्तीर्ण रहे। तो हम इसमें एक परसेंट का निकालेंगे तो एक परसेंट का कितना होगा, तो यहाँ पे देखिए सात एक कम सात और फिर इसमें दो बचा सात, आ, सात तिरी इसमें क्या होगा इक्कीस। ओके, तो यहाँ पे तेरह पच्चीस यहाँ पे इसका एक परसेंट का बनेगा। ओके, कितना, तेरह पच्चीस, तो तेरह सौ पच्चीस इसमें एक परसेंट का बनेगा। तो हम इसमें हंड्रेड परसेंट का निकालेंगे तो देखिए हंड्रेड परसेंट का इसमें कितना होगा, इंटू हंड्रेड रखेंगे तो यहाँ इसका आंसर कितना बन जाएगा, तेरह पच्चीस और डबल जीरो इसमें हम रखेंगे तो ये इसका क्या बनेगा आंसर। तो इसको हम यहाँ पे देखिए तो इसमें तेरह पच्चीस जीरो जीरो यहाँ पे इसका आंसर होगा। ऑप्शन में हमको दिया गया है, तो देखिए कौन से ऑप्शन में हमको दिया गया है, तो हमको यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। ओके, कितना इजी क्वेश्चन है। सिर्फ यहाँ पे हमने देखिए फेल और पास, पास वाले विद्यार्थी कितने हैं यहाँ पे देखिए तिरानवे परसेंट से ये क्या हुए, उत्तीर्ण हुए हैं, और फेल वाले विद्यार्थी देखिए सात परसेंट से अनुत्तीर्ण रहे। इतना क्लियर हुआ। और फिर इसमें सात परसेंट का हमको बयानवे सौ पचहत्तर हमको दिया गया है और एक परसेंट का हम निकालेंगे तो तेरह सौ पच्चीस, फिर हंड्रेड परसेंट का यहाँ पे निकालेंगे तो देखिए इन दोनों का हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तेरह सौ पच्चीस इंटू सौ, तो यहाँ पे इसका आंसर इतना बन जाएगा। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ज़रूर से आप कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, किसी संख्या के 20 परसेंट प्रतिशत का 25 प्रतिशत दो सौ पचास के बराबर है, तो उसका संख्या का 35 प्रतिशत कितने का है। तो देखिए कितना है, और ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, शिफ्ट दो में पूछा गया है। तो देखिए बहुत ही इजी तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हमको 20 प्रतिशत और 25 प्रतिशत दिया है, तो देखिए हम इसका 20 प्रतिशत का यहाँ पे कितना होगा इसका, तो यहाँ पे इसका एक बटा पाँच होगा, और 25 परसेंट का हम देखेंगे तो यहाँ पे ये इसका एक बटा चार होगा। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। तो अब इसमें देखिए किसी संख्या, तो वह संख्या यहाँ हम नंबर्स यहाँ पे रखेंगे बराबर, और इसमें हमको दिया है आ, कितना दिया है यहाँ पे बराबर हम इंटू रखेंगे एक बटा पाँच इंटू एक बटा क्या रखेंगे चार, बराबर में हमको इसका कितना दिया है 250 के बराबर है, तो ये 250 के बराबर है। ओके, और फिर इसमें देखिए यहाँ पे हम नंबर्स बराबर क्या रखेंगे 250 और फिर यहाँ पे इंटू पाँच इंटू चार करेंगे तो 20 हमको मिल जाएगा। ओके, पाँच इंटू चार करेंगे तो 20 हमको मिलेगा। अब इसमें आगे हमको क्या पूछा गया है कि उस संख्या का 35% कितना है, तो 35% कितना है। अब इसमें 35% का हम निकालेंगे तो यहाँ पे देखिए 250 इंटू बीस करेंगे हम यहाँ पे, तो इसमें हमको कितना मिल जाएगा 5000। के कितना मिलेगा 5000। तो देखिए शून्यम शून्य जाएगा और पाँच, दो पंजे दस का जीरो एक बचा और दो दूनी चार, यहाँ पे कितना जाएगा 5000। ओके, इसका मल्टीप्लाई हम करेंगे तो 5000 इसमें हमको मिल जाएगा। और 35% का कितना है तो हम यहाँ पे 35 बटे में हम क्या रखेंगे 100। ओके, इतना क्लियर हुआ। अब इसमें दो जीरो से ये दो जीरो तो इसमें कैंसिल होंगे और 50 इंटू पैंतीस इसमें हम करेंगे तो 50 इंटू पैंतीस हम करेंगे तो यहाँ पे हमको 1750 मिल जाएगा। ओके, तो 1750 इसका क्या बनेगा आंसर। इसमें देखिए हम मल्टीप्लाई से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे 50 और 35 इसमें हम रखेंगे तो देखिए इसमें हम सबसे पहले साइड गुणा इसमें करेंगे और यहाँ पे जीरो आ जाएगा, पाँच शून्य शून्य होगा और फिर इसमें हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो देखिए पाँचम पच्चीस और तीन शून्य तो शून्य होगा तो यहाँ पे 25 का हम 5 रखेंगे और फिर इसमें साइड गुणा करेंगे। तो साइड गुणा यहाँ पे देखिए पाँच तिया पंद्रह और दो ऐड कर लेंगे तो इसमें कितना सत्रह, तो यहाँ पे हमको देखिए 1750 इसमें मिल रहा है। तो इस तरह से हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ओके, और ऑप्शन में हमको दिया गया है बी ऑप्शन में, तो बी ऑप्शन इसका क्या होगा करेक्ट आंसर। इतना सभी को क्लियर हुआ। तो देखिए मल्टीप्लाई हम इसमें ट्रिक से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। मल्टीप्लाई को कैसे, सबसे पहले इसमें हम साइड गुणा करेंगे और फिर इसके बाद में क्रॉस गुणा और फिर इसमें साइड गुणा, तो इसका आंसर हमारा एकदम आसान ट्रिक से जल्दी से आ सकता है। ओके, तो देखिए इसी तरह हमने यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व किए और देखिए 20% का यहाँ पे एक बटा पाँच होता है और 25% का एक बटा चार होता है। ओके, तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट एक बटा पाँच और एक बटा चार यहाँ पे रख लिए हैं। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक गोले की त्रिज्या में 50 प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, गोले के आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो देखिए कितने प्रतिशत की इसमें वृद्धि होगी और ये शिफ्ट टू में क्वेश्चन पूछा गया है। अब इसमें देखिए गोले का आयतन इसमें हम रखेंगे तो देखिए बेलन बराबर चार बटा तीन और यहाँ पे देखिए पाई आर क्यूब के, तो बेलन का इसमें क्या होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब। और यहाँ पे इसमें देखिए हमको इसमें परसेंट में यहाँ पे वृद्धि पूछा गया है, तो ये तो इसका कैंसिल होगा, पाई भी इसमें कैंसिल होगा। तो देखिए आर क्यूब यहाँ हमको दिया है तो R into R into R यहाँ पे हम रखेंगे इस तरह से। और इसमें देखिए बढ़ेगा और फिर घटेगा, बढ़ेगा और फिर यहाँ पे घटेगा, तो वृद्धि और कमी होगी। ओके, अब यहाँ पे इसमें देखिए हमको क्या दिया इसका पचास प्रतिशत की वृद्धि, तो हम यहाँ पे पचास परसेंट की यहाँ पे वृद्धि, तो इसमें देखिए इसका क्या होता है यहाँ पे एक बटा दो यहाँ पे, और फिर आगे इसमें हम इसमें क्या करेंगे तो देखिए यहाँ आगे हम इसमें तो देखिए दो एक बटा दो हमको दिया है, तो हम यहाँ पे दो का इसमें आ, क्या करेंगे तीन ऐड करेंगे। तो देखिए हमको यहाँ पे दो में हम एक ऐड कर लेंगे तो हमको यहाँ पे कितना तीन मिलेगा। ओके, तो दो और तीन हमको यहाँ पे क्यूब में पूछा है तो हम तीन बार इसमें क्यूब रखेंगे। तो देखिए दो से तीन, फिर यहाँ पे दो से तीन, तीन बार यहाँ पे हम रखेंगे। और फिर इसमें देखिए मल्टीप्लाई हम करते हैं तो दो दूनी चार और चार दूनी आठ यहाँ मिल जाता है, और तीन तिया नौ और नौ त्रि सत्ताईस, तो यहाँ हमको सत्ताईस मिलता है। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। आगे इसमें देखिए यहाँ पे हमको आठ मिला और यहाँ सत्ताईस मिला, तो इसमें हमको देखना है कि यहाँ पे आ, कितने का इसमें वृद्धि है, तो कितने की इसमें वृद्धि है, तो यहाँ हम देखिए कितने की वृद्धि इसमें उन्नीस की, और आठ रखेंगे और परसेंट हम यहाँ पे हंड्रेड रखेंगे। ओके, अब इसमें देखिए आठ से हम सौ को काटेंगे तो आठ से सौ को काटेंगे तो ये कितने बार में यहाँ पे कट जाएगा, बारह पॉइंट पाँच बार में ये पूरा पूरा कटेगा। ओके, अब उन्नीस इंटू बारह पॉइंट पाँच हम करेंगे तो यहाँ हमको इसमें आंसर क्या मिल जाएगा, तो देखिए आंसर यहाँ हमको क्या मिलेगा दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट। के तो दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट इसका क्या बनेगा आंसर। अब इसमें देखिए ऑप्शन में हमको दिया गया है यहाँ पे बी ऑप्शन है, बी ऑप्शन इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। इतना क्लियर हुआ। अब इसमें देखिए बहुत ही इजी तरह से हमने क्वेश्चन को सॉल्व किए। तो सिर्फ इसमें देखिए आयतन, बेलन का आयतन यहाँ पे हमको पूछा गया है, तो चार बटा तीन पाई आर क्यूब यहाँ पे हमने रखे हैं, तो इन दोनों को हम हटा देंगे पाई और चार बटा तीन को। और फिर इसमें देखिए क्यूब यहाँ पे इस तरह से हम रखेंगे तो ये इसमें वृद्धि और कमी होगी, वृद्धि और कमी होगी, ओके। तो इस प्रकार से यहाँ पे हमने देखिए पचास परसेंट का एक बटा दो होता है, तो हमने यहाँ पे दो और तीन तीन इस तरह से रखे हैं। और फिर इसमें हमको मल्टीप्लाई करने में सत्ताईस आठ यहाँ पे मिल रहा है, तो वृद्धि कितने की होगी इसमें, उन्नीस की, उन्नीस की वृद्धि तो आठ पर इंटू परसेंट सौ, आठ से सौ बारह पॉइंट पाँच बार में कट रहा है, तो देखिए उन्नीस इंटू बारह पॉइंट पाँच करेंगे तो यहाँ हमारा आंसर है इसमें दो सैंतीस, दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट इसका क्या होगा आंसर। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, यदि किसी संख्या में से यहाँ पे 25 घटा दिया जाए तो वह संख्या स्वयं की 50 परसेंट हो जाती है, तो वह संख्या क्या है, तो वह संख्या क्या होगी। और इसमें देखिए शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमको यहाँ पे 50 परसेंट हो जाती है तो वह संख्या स्वयं की क्या हो जाती है, 50 परसेंट हो जाती है। तो देखिए पहले इसमें 100 से कितना 50 हो जाती है, तो देखिए 100 परसेंट से यहाँ पे 50 परसेंट है, तो इसमें कमी कितने की है, तो कमी इसमें 50 परसेंट की है। के कमी कितने की है, 50 परसेंट की। और फिर इसमें देखिए यदि किसी संख्या में से 25 घटा दिया जाए तो यहाँ पे इसमें देखिए 50 परसेंट का यहाँ पे 25 दिया है, तो एक परसेंट का क्या होगा, तो एक परसेंट का यहाँ पे पच्चीस बटा पचास के कितना, पच्चीस बटा पचास होगा। और हंड्रेड परसेंट का हम इसमें निकालेंगे तो हंड्रेड परसेंट का यहाँ पे क्या होगा, पच्चीस बटा पचास और क्या रखेंगे हम यहाँ पे इंटू हंड्रेड के। अब इसमें देखिए पचास से हम सौ को काटेंगे तो ये दो बार में पूरा पूरा कट रहा है, और पच्चीस इंटू दो करेंगे तो पच्चीस इंटू दो करेंगे यहाँ पे हम, तो देखिए पच्चीस इंटू दो तो इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, तो यहाँ पे पचास होगा। ओके, तो पचास इसका क्या बनेगा आंसर, तो वह संख्या क्या हो जाएगी पचास।
ऑप्शन में हमको दिया है ए ऑप्शन में, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। ओके, कितना इजी क्वेश्चन है। सिर्फ इसमें देखिए सौ से यहाँ पे पचास परसेंट दिया है, तो कितना इसमें कमी है, कितने की कमी है, तो इसमें पचास परसेंट की कमी है। और फिर पचास परसेंट का यहाँ पे हमने देखिए पच्चीस घटा दिया जाए, तो पचास परसेंट का यहाँ पे पच्चीस दिया है, तो एक परसेंट का क्या होगा, एक परसेंट का यहाँ पे पच्चीस बटा पचास हो जाएगा। और सौ परसेंट का हम निकालेंगे तो पच्चीस बटा पचास इंटू हंड्रेड यहाँ पे रखेंगे हम। पचास से सौ दो बार में पूरा पूरा कट रहा है, तो पच्चीस इंटू दो करेंगे तो पचास इसका क्या बनेगा आंसर। ओके, आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक मूवी टिकट के मूल्य में 18% की वृद्धि की गई है, तो टिकट के मूल्य में वृद्धि होने से दर्शकों की संख्या 25% कमी हो गई, आप में कितना प्रभाव पड़ेगा। अब इसमें ये क्वेश्चन देखिए शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमको एक मूवी टिकट में मूल्य इसमें 18% की वृद्धि हुई है। तो देखिए यहाँ पे हम इसमें बटे में हंड्रेड रखेंगे तो सौ पर यहाँ पे अठारह परसेंट की वृद्धि, तो एक सौ अठारह इंटू और फिर यहाँ पे पच्चीस परसेंट की कमी, तो यहाँ पे कितना पचहत्तर। के इतना क्लियर हुआ सभी को। तो देखिए सौ पर अठारह परसेंट की वृद्धि और सौ पर अठारह कितना पच्चीस परसेंट की कमी, तो यहाँ पचहत्तर। के अब आगे इसमें देखिए कि यहाँ पे संख्या किससे कटेगी, तो देखिए पचहत्तर यहाँ पे कट जाएगा पच्चीस से तीन बार में, और फिर यहाँ पे देखिए पच्चीस से सौ चार बार में कट रहा है और दो से हम एक सौ अठारह को काटेंगे तो ये कितने बार में कट जाएगा, दो पंजे दस, एक बचा दो ही नम अठारह के, फिर दो से चार को काटेंगे तो ये दो बार में कट रहा है। अब इसमें देखिए हम इसमें क्या करेंगे, तो यहाँ पे उन उनसाठ और तीन का हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो नौ त्रि सत्ताईस का सात, दो बच रहा है, पाँच ती और पंद्रह और दो कितना होगा सत्रह, तो एक सौ सतहत्तर और बटे में दो के एक सौ सतहत्तर बटे में दो। तो यहाँ पे अब इसमें हम डिवाइड करेंगे तो एक सौ सतहत्तर कटेगा दो से, कितने बार में ये कटेगा, तो देखिए काटते हैं यहाँ पे, आ, तो दो अट्ठे सोलह और फिर यहाँ पे एक बचा तो दो अट्ठे सोलह के तो देखिए और फिर इसमें एक बच रहा है तो पॉइंट ज़ीरो हम लगाएंगे तो यहाँ पे दो पंजे दस, तो अट्ठासी पॉइंट पाँच यहाँ पे बन रहा है। और इसमें देखिए हमको कमी पूछा है तो कमी यहाँ पे हम रखेंगे तो देखिए ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट की इसमें क्या होगी, कमी होगी। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो ये इसका क्या होगा आंसर, ऑप्शन में हमको दिया है ए ऑप्शन में। ओके, इतना क्लियर हुआ। तो सिर्फ इसमें देखिए हमने अठारह परसेंट की वृद्धि तो सौ पर एक सौ अठारह और पच्चीस परसेंट की कमी तो सौ पर यहाँ पे कितना पचहत्तर। ओके, पच्चीस से पचहत्तर तीन बार में, पच्चीस से सौ चार बार में और दो से उनसाठ बार में ये कट रहा है और दो से चार दो बार में। उनसाठ इंटू तीन करेंगे एक सौ सतहत्तर बटे में दो, दो से हम डिवाइड कर लेंगे यहाँ पे तो देखिए अट्ठासी पॉइंट पाँच यहाँ पे मिल रहा है। और कमी कितने की होगी तो ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट की इसमें क्या होगी, कमी होगी। ओके, आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, यदि किसी ड्रेस का मूल्य आठ सौ रुपये से घटाकर सात सौ बीस रुपये कर दिया जाता है तो ड्रेस के मूल्य में हुए प्रतिशत कमी कितनी है। तो देखिए कितनी कमी है और ये क्वेश्चन शिफ्ट चार में पूछा गया है। तो यहाँ पे हमको देखिए इसका ड्रेस का मूल्य हमको आठ सौ रुपये और घटाकर यहाँ पे सात सौ बीस रुपये कर दिया जाता है। तो हम यहाँ पे आठ सौ रुपये और सात सौ बीस रखेंगे। अब इसमें देखिए कि यहाँ पे हम कमी कितने की होगी, तो देखिए कमी यहाँ पे अस्सी की होगी। के अस्सी की कमी और आठ सौ के ऊपर और परसेंट हम यहाँ पे क्या रखेंगे, हंड्रेड यहाँ पे रखेंगे। के क्या रखेंगे, हंड्रेड। अब इसमें देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, अस्सी से अस्सी ये कैंसिल, तो यहाँ पे बचा क्या है दस, तो दस परसेंट इसका क्या बनेगा आंसर। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसको सिर्फ हम एक सेकेंड में हल कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ ऑप्शन में हमको दिया है सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें देखिए आठ सौ से यहाँ पे घटाकर सात सौ बीस कर दिया जाता है, तो इसमें कमी कितने की है, अस्सी की, तो अस्सी की कमी आठ सौ के ऊपर इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल, अस्सी से अस्सी कैंसिल, तो दस परसेंट इसका क्या होगा आंसर। और इसमें देखिए हमको ड्रेस के मूल्य में हुई कमी प्रतिशत कमी कितनी है, तो दस परसेंट की है। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को? तो आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, विक्रम ने एक परीक्षा में 32% अंक प्राप्त किए और 15 अंक में अनुत्तीर्ण हो गया। यदि वह 57% अंक प्राप्त करता है तो उसे उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से 10 अंक अधिक मिलते हैं, तो परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए कितने अंक होने चाहिए? और ये क्वेश्चन देखिए शिफ्ट 4 में पूछा गया क्वेश्चन है। अब इसमें सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हम इसमें देखिए फेल और पास, तो पी और एफ हम रख लेंगे, पास और फेल। तो देखिए यहाँ पे हमको 32% अंक प्राप्त किए और 15 अंकों में ये अनुत्तीर्ण हो गया। और यदि वह 57% अंक प्राप्त करता है तो उसे उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से 10 अंक अधिक मिलते हैं। ओके, अब यहाँ पे हम इसमें रखेंगे यहाँ पे, तो देखिए फेल वाले यहाँ पे कितना, उम, 32 हमको दिया है और 15 अंकों में ये अनुत्तीर्ण हुए, तो फेल यहाँ पे 15, अ, अंकों से यहाँ पे अनुत्तीर्ण हुए और पास वाले यहाँ पे देखिए 10 अंक से अधिक मिलते हैं, 10 अंक यहाँ पे अधिक मिलते हैं। इतना क्लियर हुआ। तो यहाँ पे देखिए ये घट रहा है, यहाँ, अ, बढ़ रहा है और यहाँ पे ये घट रहा है, ओके, बढ़ रहा है और घट रहा है। तो यहाँ पे इसमें हम देखेंगे कि यहाँ पे, अ, फैल वाले इसमें हमको 32% अंक प्राप्त किए हैं और देखिए फैल वाले और पास वाले यहाँ हम देखेंगे तो 57% अंक प्राप्त करता है, तो ये 57% अंक प्राप्त करता है। अब इसमें देखिए फैल वालों की संख्या यहाँ पे हमको 15 अंक यहाँ हैं और 32% के, और पास वाले के यहाँ पे 10 अंक है और 57%। अब इसमें आगे हम इसमें देखेंगे कि इसमें 32% और 57% दिया है, तो इसमें कितने की यहाँ पे वृद्धि होगी, तो कितने की वृद्धि होगी इसमें, तो यहाँ पे वृद्धि इसमें 25% की होगी। के कितने की होगी, 25% की। तो आगे इसमें देखिए हम इसमें क्या रखेंगे, 25 यहाँ पे इसका मिलेगा, तो 25% का यहाँ पे 25 ही मिलेगा। तो देखिए 15 और 10 हम ऐड कर लेंगे तो यहाँ हमको 25 ही मिलेगा। ओके, और इसमें हम 1% का निकालेंगे तो 1% का 1 होगा और 100% का हम निकालेंगे इसमें तो यहाँ पे कितना होगा, 100 इंटू एक करेंगे तो 100 ही हमको यहाँ पे मिलेगा। ओके, आगे इसमें देखिए कि यहाँ पे हमको परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए कितने अंक होने चाहिए, तो कितने अंक यहाँ पे होने चाहिए, तो देखिए हम यहाँ पे आ, क्या रखेंगे, हंड्रेड इंटू बत्तीस बटे में हंड्रेड रखेंगे और प्लस यहाँ पे पंद्रह, ओके, प्लस क्या रखेंगे पंद्रह, और फिर इसमें यहाँ पे सौ से सौ ये कैंसिल, तो बत्तीस प्लस पंद्रह, तो बत्तीस प्लस पंद्रह हम ऐड करेंगे तो यहाँ पे हमको आंसर इसमें कितना मिल जाएगा, आंसर हमारा इसमें सैंतालीस मिलेगा। तो ये इसका आंसर बन जाएगा। तो ऑप्शन में हमको दिया गया है सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। कितना इजी क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें हमने देखिए फेल और पास का यहाँ पे पंद्रह अंक दिए हैं और यहाँ पे दस अंक। फिर इसमें परसेंट हमको बत्तीस परसेंट सत्तावन परसेंट दिया है। फिर इसमें वृद्धि पच्चीस परसेंट की है तो पच्चीस परसेंट का यहाँ पे पच्चीस दिया है और एक परसेंट का एक, हंड्रेड परसेंट का सौ यहाँ पे हमको मिल रहा है। तो इसमें देखिए सौ इंटू और यहाँ पे बत्तीस बटा सौ रखेंगे प्लस पंद्रह, सौ से सौ कैंसिल, तो बत्तीस प्लस पंद्रह सैंतीस, सॉरी सैंतालीस होगा। तो सैंतालीस इसका क्या होगा आंसर। इतना सभी को क्लियर हुआ तो नोट करते हुए ज़रूर से चलिएगा कॉपी में। और इसमें हम चारों शिफ्ट के क्वेश्चन सॉल्व करते हुए चल रहे हैं बीस दो दो हज़ार चौबीस के प्रीवियस क्वेश्चन के। इतना सभी को क्लियर हुआ, उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। और मुझे आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। उम्मीद करती हूँ आज की क्लास आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आगे होगी। तो ज़रूर से आप कमेंट में बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। और गाइस इसमें हमने देखिए परसेंटेज का इसमें हमने क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चन के सॉल्व किए हैं बहुत ही आसान ट्रिक से, ताकि आप सभी को कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करने में मदद मिल सके आगे के। और कल हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो आज की क्लास हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.